नमस्कार, news one 11 में आपका स्वागत है। मैं हूं पूजा वर्मा। अयोध्या मामले पर तेज प्रताप यादव का बयान सामने आया है। अदालत के फैसले का उन्होंने स्वागत किया है। उन्होंने कहा कि यह कबीर और गौतम का देश है, जहां सभी जाति संप्रदाय के लोगों को एक साथ रहते हुए देखा जाता है। इस फैसले से देश और मजबूत होगा। बिहार की सियासत को लेकर तेज प्रताप यादव ने कहा कि अब राजद के मुकाबले में कोई नहीं है। बिहार में अगली सरकार राजद की होगी। आपको बता दें कि इस फैसले के आने से पहले सीएम नीतीश कुमार ने हो या फिर नेता प्रतिपक्ष हो या फिर लालू यादव, सबों ने लोगों से शांतिपूर्ण माहौल बनाने की अपील की थी। जिस तरीके से आज सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला सामने आया है, उसके बाद अगर बात पूरे देश की कर ले तो कहीं ना कहीं एक शांतिपूर्ण माहौल बना हुआ है। और जिस तरीके से इस नतीजे के सामने आने के बाद, इस फैसले के सामने आने के बाद दोनों संप्रदाय के लोग जो हैं वो खुश नजर आ रहे हैं। साथ ही लोगों ने इस फैसले को सराहा भी है। उनका कहना है कि जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला लिया है, उससे दोनों संप्रदाय के बीच जो है वो सौहार्दपूर्ण माहौल बना रहेगा। क्या कुछ तेज प्रताप यादव ने कहा है, आप सुनिए।
हाँ?
किस तरह से शुभकामना देते हैं? 30 साल हो गया है।
अरे आशीर्वाद देते हैं और क्या, हम आशीर्वाद दें।
अच्छा, चुनाव आगे चुनाव भी है, चुनाव में किस तरह की भूमिका होगी? उपचुनाव में बहुत बढ़िया प्रदर्शन।
चुनाव में बढ़िया भूमिका होगी, अपनी सरकार आएगी, लड़ाई लड़ेंगे।
अच्छा, अयोध्या में फैसला हुआ है, उसको किस तरह से आप देखते हैं?
उसका मैं स्वागत करता हूँ अयोध्या के मामले को।
हम्म
और राम हो या रहीम हो, सब एक हैं और इसका मैं स्वागत करता हूँ।
हम्म
मुसलमान भाइयों को भी जो सरकार ने दिया है उसका भी मैं स्वागत करता हूँ। सब लोग एक हैं।
ठीक
एकजुटता रहेगा तभी देश में कोई भी दुश्मन को हम लोग परास्त कर सकते हैं, और एकजुटता नहीं रहेगा, बिखराव रहेगा तो हम लोग नहीं कर सकते हैं। इसलिए एक होना बहुत ज़रूरी था और एक होना है।
ठीक।
तो फिलहाल इतना ही। तमाम ऐसे खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। नमस्कार।
हाँ?
किस तरह से शुभकामना देते हैं? 30 साल हो गया है।
अरे आशीर्वाद देते हैं और क्या, हम आशीर्वाद दें।
अच्छा, चुनाव आगे चुनाव भी है, चुनाव में किस तरह की भूमिका होगी? उपचुनाव में बहुत बढ़िया प्रदर्शन।
चुनाव में बढ़िया भूमिका होगी, अपनी सरकार आएगी, लड़ाई लड़ेंगे।
अच्छा, अयोध्या में फैसला हुआ है, उसको किस तरह से आप देखते हैं?
उसका मैं स्वागत करता हूँ अयोध्या के मामले को।
हम्म
और राम हो या रहीम हो, सब एक हैं और इसका मैं स्वागत करता हूँ।
हम्म
मुसलमान भाइयों को भी जो सरकार ने दिया है उसका भी मैं स्वागत करता हूँ। सब लोग एक हैं।
ठीक
एकजुटता रहेगा तभी देश में कोई भी दुश्मन को हम लोग परास्त कर सकते हैं, और एकजुटता नहीं रहेगा, बिखराव रहेगा तो हम लोग नहीं कर सकते हैं। इसलिए एक होना बहुत ज़रूरी था और एक होना है।
ठीक।
News one 11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।